दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 12th home science यानी गृह विज्ञान के बारे में। मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं बिहार बोर्ड की तरफ से जो ऑफिशियल मॉडल पेपर जारी किया गया है इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2021 के लिए Home Science का जो मॉडल पेपर जारी किया गया है, जितना क्वेश्चन है उस सब का मैं एक एक करके आंसर बताने वाला हूं और जितना आंसर बताऊंगा हंड्रेड परसेंट राइट बताऊंगा और वो भी फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा Home Science का उसमें दिया रहेगा समय तीन घंटा पंद्रह मिनट और फुल मार्क्स सत्तर रहेगा क्योंकि तीस नंबर का प्रैक्टिकल हो जाता है। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, वो आप अपने क्वेश्चन में देख के पढ़ लीजिएगा। अब मॉडल पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है विद्यार्थी के लिए, इससे बहुत सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, इसलिए आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात इस बार ये है कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन में से सिर्फ पचास परसेंट का ही जवाब देना है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन एक से सत्तर तक जो objective क्वेश्चन रहेगा उसमें से सिर्फ पैंतीस का ही जवाब देना है। एक से सत्तर तक objective क्वेश्चन में से किन्हीं पैंतीस, मतलब किसी पैंतीस क्वेश्चन का आप जवाब दे दीजिएगा तो हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बता दें कि अगर आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं जब इस प्रकार का वीडियो बनाऊं और अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो पहला क्वेश्चन में बताया जा रहा है इनमें से कौन, इनमें से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि है। तो इनमें से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि है? ऑप्शन में थायराइड ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, सेक्स ग्रंथि, उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, क्योंकि अंतःस्रावी ग्रंथि जो होता है टोटल आठ होता है। ये थायराइड ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, सेक्स ग्रंथि, पाराथायराइड ग्रंथि, इपिलियन, विसरण या अंडाशय, ये सब जो होता है टोटल आठ अंतःस्रावी ग्रंथि होता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं, इनमें से कौन महिला प्रजनन अंग है? इनमें से कौन महिला प्रजनन अंग है? ऑप्शन में है गर्भाशय। तो भाई गर्भाशय जो है ये महिला प्रजनन अंग है। अंडाशय, अंडाशय भी होता है। डिंगवाही नलिका, डिंगवाही नलिका जो होता है ये मतलब कि इस नलिका से जो एमसी होता है ये शॉर्टकट में मतलब कहा जा सकता है, ये इसी को डिंगवाहिका नली को जो है फिलिपियन नली कहते हैं। महामारी के समय जो है रक्त इसी से प्रभाव होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, किस हार्मोन की कमी से घेंघा रोग होता है? किस हार्मोन की कमी से घेंघा रोग होता है? तो सबसे पहली बात कि घेंघा रोग होता है वो मतलब कि आयोडीन की कमी के कारण होता है और घेंघा रोग में गला फूल जाता है, तो आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन की कमी के कारण घेंघा रोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मासिक धर्म की शुरुआत लड़कियों में सामान्यतः किस आयु में होती है? मासिक धर्म की शुरुआत लड़कियों में सामान्यतः किस आयु में होता है? मासिक धर्म जनरली कहा जा सकता है कि एमसी, एमसी जो होता है उसी को मासिक धर्म कहते हैं। तो जनरल इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। जनरली 10 से 15 वर्ष की जो लड़कियां होती हैं तो मतलब कि वो पीरियड जो होता है ना एमसी, वो स्टार्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, ऊर्जा के किस रूप से प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? ऊर्जा, ऊर्जा के किस रूप से प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो परमाणु ऊर्जा, भाई परमाणु ऊर्जा से तो प्रदूषण पोल्यूशन तो होता ही है। रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा से भी पोल्यूशन होता है। सौर ऊर्जा, ये सौर ऊर्जा जो होती है मतलब सूर्य की ऊर्जा, सूर्य की जो ऊर्जा होती है ये नेचुरल ऊर्जा होती है, इससे कोई पोल्यूशन नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सौर ऊर्जा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वच्छ भारत अभियान किस प्रसिद्ध व्यक्तित्व के जन्मदिन पर शुरू किया गया था? स्वच्छ भारत अभियान किस प्रसिद्ध व्यक्तित्व के जन्मदिन पर शुरू किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महात्मा गांधी। महात्मा गांधी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, ग्रामीण क्षेत्र में प्रदूषण का क्या कारण है? ग्रामीण क्षेत्र में मतलब गांव के जो इलाका होता है ग्रामीण क्षेत्र, तो वहाँ पे प्रदूषण का क्या कारण है? तो खुले में शौच करना ये भी एक कारण है, खुले में शौच करना ऑप्शन बी में दिया गया है। खुले क्षेत्र में कपड़े धोना ये भी एक कारण है। ऑप्शन सी में दिया वनों की कटाई ये भी एक कारण है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत उपभोक्ताओं के अधिकार क्या है? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत उपभोक्ताओं के अधिकार क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, क्योंकि चयन का अधिकार ये भी है, सुरक्षा का अधिकार ये भी है, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार ये भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से कौन आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व है? इनमें से कौन आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, क्योंकि परिवार का आकार, मौसम, भोजन संबंधी आदतें, ये सब होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टेन, गांव में उचित स्वच्छता बनाए रखना किसकी जिम्मेदारी है? गांव में उचित स्वच्छता बनाए रखना किसकी जिम्मेदारी है? तो गांव के लोग, हाँ भाई गांव के लोग की भी जिम्मेदारी है। ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत की भी जिम्मेदारी है। स्वास्थ्यकर्मी, स्वास्थ्य कर, स्वास्थ्यकर्मी की भी जिम्मेदारी है। तो गांव में उचित स्वच्छता बनाए रखना किसकी जिम्मेदारी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, गांव के लोग, ग्रामीण पंचायत, स्वास्थ्यकर्मी।
सब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बच्चों को किस उम्र में पूरक आहार दिया जाता है? बच्चों को किस उम्र में पूरक आहार दिया जाता है, मतलब भोजन खाना पीना जो होता है वो दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, छः माह में। छः माह से पहले नहीं दे नहीं देते हैं, छः माह में दिया जाता है उसके बाद। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रसवोपरांत प्रसवोपरांत अवधि किसके लिए नाजुक होती है? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, मतलब माता के लिए। हाँ भाई, माता के लिए होता है, बच्चा के लिए, बच्चा के लिए भी होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, माँ के स्तन से निकलने वाला पहला दूध क्या कहलाता है? माँ के स्तन से निकलने वाला पहला दूध क्या कहलाता है? ऑप्शन में है कोलेस्ट्रॉम, विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम। तो माँ के स्तन से निकलने वाला पहला दूध क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कोलोस्ट्रम, ऑप्शन ए कोलोस्ट्रम इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इनमें से कौन बचत करने का कारण है? इनमें से कौन बचत करने का कारण है? तो आपातकालीन आवश्यकता, आपातकालीन आवश्यकता ये है बचत करने का कारण। और सेवानिवृत्ति, आपातकालीन आवश्यकता भी होगा, क्योंकि भाई जहाँ पे आपातकालीन होगा, जहाँ पे हम पाँच के जी यूज करते थे वहाँ पे हम एक के जी यूज करेंगे। सेवानिवृत्ति ये भी होगा। महंगी खरीदारी, भाई महंगी खरीदारी हम करेंगे ही नहीं, कोशिश करेंगे कि सस्ता खरीदारी करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, साधनों से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक है? साधनों से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए क्या आवश्यक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, साधनों का उचित प्रबंधन। साधनों का उचित प्रबंधन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इनमें से कौन सी योजना भारतवर्ष के डाकघर से ही संचालित होती है? इनमें से कौन सी योजना भारतवर्ष के डाकघर से ही संचालित होती है? तो ये राष्ट्रीय बचत पत्र का बिक्री ये होती है। और ऑप्शन दो में दिया गया है ऑप्शन विकास, किसान विकास पत्र की बिक्री, तो भाई ये भी होती है। और राशन की बिक्री ये रॉन्ग है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रीय बचत पत्र की बिक्री, किसान विकास पत्र की बिक्री, ये दोनों राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इनमें से कौन पारिवारिक आय बढ़ाने का साधन है? इनमें से कौन पारिवारिक आय बढ़ाने का साधन है? तो बजट बनाकर, हाँ भाई बजट बनाकर पारिवारिक आय बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि बजट अगर ज़्यादा हम कमाएंगे, खर्चा कम करेंगे, तो इससे परिवार की जो आय है वो बढ़ेगा। धन का उचित विनियोजन, धन को कम खर्चा करेंगे।
समय तथा श्रम बचाने वाले उपक्रम, ये भी हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारहवां क्वेश्चन देखते हैं, वनस्पति वानस्पतिक दाग धब्बों को किस माध्यम से हटाया जा सकता है? वनस्पतिक दाग धब्बों को किस माध्यम से हटाया जा सकता है? तो ये बोरेक्स, बोरेक्स के जरिए हटाया जा सकता है, क्योंकि ये बोरेक्स जो होता है एक, एक तरह का ये पाउडर होता है। अमोनिया, अमोनिया के जरिए भी हटाया जा सकता है, क्योंकि अमोनिया जो है अम्ल को कहते हैं, एक एसिड होता है ये अमोनिया। सोडा, सोडा जो होता है सर्फ, सर्फ साबुन में इस्तेमाल किया जाता है सोडा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिलावट हो सकती है, तो मिलावट जो है वो हो सकती है जानबूझकर, बिल्कुल जानबूझकर भी कितना लोग जो है वो जानबूझकर भी मिलावट कर देते हैं। जैसे दूध में पानी मिला देता है, दूध वाला जब दूध बेचने के लिए आता है तो भाई दूध में पानी मिला देता है, तो ये तो जानबूझकर ही मिलावट करना हुआ ना। अनजाने में, अनजाने में भी मिलावट हो जाती है। और ऑप्शन सी में दिया गया है दोनों के द्वारा, मतलब ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों के द्वारा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इनमें से कौन सूती वस्त्र की विशेषता है? इनमें से कौन सूती वस्त्र की विशेषता है? तो सूती वस्त्र की विशेषता है टिकाऊ और मजबूत। हाँ, टिकाऊ और मजबूत है सूती वस्त्र की विशेषता। आरामदायक, ये भी एक सूती वस्त्र की विशेषता है। मुलायम, सूती वस्त्र जो है वो मुलायम होती है। ऑप्शन डी में है इनमें से सभी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कौन सी रेखा लंबाई को दर्शाती है? कौन सी रेखा लंबाई को दर्शाती है? तो ये खड़ी रेखा जो है इस प्रकार से रहती है, खड़ी रेखा। और ये क्षैतिज रेखा जो है हॉरिजॉन्टल लाइन वो इस तरह से रहती है, हॉरिजॉन्टल लाइन जो है इस तरह से रहती है। और ये वक्र रेखा, वक्र रेखा जो है ऐसे ऐसे इस, इस तरह का जो रेखा रहती है ना उसको वक्र रेखा कहते हैं। और तिरछी रेखा, तिरछी जैसे ऐसे हो गया, ऐसे हुआ, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, ये जो है ना ये तिरछी रेखा है। तो कौन सी रेखा लंबाई को दर्शाती है? तो ये खड़ी रेखा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा खड़ी रेखा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इनमें से कौन एक प्राकृतिक तंतु नहीं है? इनमें से कौन एक प्राकृतिक तंतु नहीं है? तो ऊन जो है पूछ रहा है कि प्राकृतिक तंतु नहीं है, तो ये सूत ऊन, इसका राइट आंसर हो जाएगा नायलॉन, ऑप्शन ए। इसमें थोड़ा कंफ्यूज हूँ दोस्तों, आप बताइएगा आपके हिसाब से क्या होगा और बुक में मतलब ये क्या दिया गया है, बट I think मेरे ख्याल से ये नायलॉन होना चाहिए।
तो देखिएगा आप अपने हिसाब से और कमेंट करके बताइएगा, बुक में जो दिया गया है तो आप कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, हमारे शरीर में रोगाणु कैसे प्रवेश करते हैं? हमारे शरीर में रोगाणु कैसे प्रवेश करते हैं? तो हवा के द्वारा, हाँ ये हो सकता है हवा के द्वारा, क्योंकि ये बैक्टीरिया सब जो होता है वो हवा के द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। पानी के द्वारा, पानी के द्वारा भी बैक्टीरिया शरीर में प्रवेश करते हैं। ऑप्शन सी में दिया गया है ए और बी दोनों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, हवा के द्वारा और पानी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 24, ORS घोल के अभाव में डायरिया पीड़ित बच्चों को क्या पिलाना चाहिए? ORS घोल के अभाव में डायरिया पीड़ित बच्चों को क्या पिलाना चाहिए? तो 24 का क्या पिलाना चाहिए? तो 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दूध। दूध हो जाएगा इसका राइट आंसर, दूध पिलाना चाहिए बच्चों को। क्वेश्चन नंबर 25, कौन सा परिधान छोटे एवं मोटे व्यक्ति के लिए उपयुक्त नहीं होता है? कौन सा परिधान छोटे एवं मोटे व्यक्ति के लिए उपयुक्त नहीं होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बड़ी प्रिंट वाले वस्त्र। बड़ी प्रिंट वाले वस्त्र हो जाएगा इसका right answer. Question number 26, खाद्य पदार्थों को कितने समूहों में विभाजित किया जा सकता है? खाद्य पदार्थों को कितने समूहों में विभाजित किया जा सकता है? तो ऑप्शन में दिया गया है 2, 3, 5, 8। तो खाद्य पदार्थों को जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, 3 पदार्थों में। खाद्य पदार्थों को जो है 3 समूहों में विभाजित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 27, इनमें से कौन बुनियादी ज़रूरतों की आधुनिक सूची में शामिल है? इनमें से कौन बुनियादी ज़रूरतों की आधुनिक सूची में शामिल है? तो आवास, ये आवास मतलब है, भोजन भी है, कपड़ा भी है, और पूछ रहा है कि आधुनिक सूची में जो शामिल है, तो ये तो आवास, भोजन, कपड़ा ये तो ऑलरेडी पहले से है, तो आधुनिक सूची में शामिल किया गया है शिक्षा को, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शिक्षा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28, किस रेशे का उपयोग मजबूत रस्सियों बनाने के लिए किया जाता है? किस रेशे का उपयोग मजबूत रस्सियों बनाने के लिए किया जाता है? सूती ऑप्शन में दिया गया है, रेशम, रेयन, नायलॉन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नायलॉन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, इनमें से कौन शीत ठंडा रंग है? इनमें से कौन शीत या ठंडा रंग है? ऑप्शन में है लाल, बैगनी, हरा, सफ़ेद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हरा रंग जो है शीत या ठंडा है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी, स्वच्छता के किस कार्य में जल की अधिक आवश्यकता नहीं होती है? स्वच्छता के किस कार्य में जल की अधिक आवश्यकता नहीं होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ब्रश करने में, क्योंकि नहाने में काफ़ी ज़्यादा जल की आवश्यकता होती है, कपड़ा धोने में भी काफ़ी ज़्यादा जल की आवश्यकता होती है, बर्तन धोने में भी बहुत जल की आवश्यकता होती है। ऑप्शन डी में जो है ब्रश करने में, तो सबसे कम ब्रश करने में जल की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, रेडीमेड वस्त्र खरीदने समय किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? रेडीमेड वस्त्र खरीदते समय किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? तो ऑप्शन ए में है कपड़े की गुणवत्ता। हाँ तो भाई कपड़े की गुणवत्ता, कपड़ा की गुणवत्ता देखते हैं कि किस प्रकार का कपड़ा है, इसका गुण कैसा है। ऑप्शन बी उद्देश्य या प्रयोजन, मतलब क्वालिटी देखते हैं। और ऑप्शन सी में जो मूल्य, मूल्य भी देखते हैं कि महंगा है या सस्ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका right answer. Question number thirty two, वस्त्र हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। वस्त्र जो है हमारे शरीर की रक्षा करते हैं सर्दी से, तो सर्दी से रक्षा करते हैं। ये ठंडी में कपड़ा जो पहनते हैं तो वो ठंडी सर्दी से रक्षा ही करते हैं। गर्मी से, गर्मी से भी जैसे धूप में वस्त्र पहनकर हम निकलते हैं तो धूप से रक्षा करती है वस्त्र। वर्षा से, वर्षा से भी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, सर्दी से, गर्मी से, वर्षा से। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी कैलोरी ऊर्जा निकलती है? तो एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से 4.1 कैलोरी ऊर्जा निकलती है। ऑप्शन में तो 4.1 नहीं है लेकिन 4 है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, 4 calorie. Question number thirty four, विश्व उपभोक्ता किस विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 15 मार्च। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, वस्त्र क्यों आवश्यक है? वस्त्र क्यों आवश्यक है? तो सामाजिक प्रतिष्ठा हेतु, तो ये मतलब सही होगा, समाज में एक अलग पहचान बनाने के लिए वस्त्र जो है ये आवश्यक है। शरीर को ढकने हेतु, तो ये भी सही है, शरीर को ढकने हेतु, शरीर को गर्म रखने हेतु, आप ठंडी में जो वस्त्र पहनते हैं शरीर को गर्म करता है इसीलिए ना, तो ये भी मतलब सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके आप वहां से इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो यहाँ पे अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट चैनल से जुड़ सकें। और मतलब ये मॉडल पेपर जो जारी किया गया है आप अपने दोस्त को शेयर कीजिएगा, उसका भी मतलब कुछ हेल्प हो जाएगा। तो यहाँ इस मतलब इस वीडियो में 35 क्वेश्चन रहने देते हैं, टोटल इसमें 70 क्वेश्चन है, तो 35 क्वेश्चन रहने देते हैं इस वीडियो में, नहीं तो वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। और बहुत जल्द 35 से आगे का क्वेश्चन अपलोड करके मैं अपलोड कर दूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।